Panchkula Jyoti murder case. डेढ़ महीने की लुक्का छिप्पी के बाद आखिरकार दून क्षेत्र के नवनियुक्त कांग्रेसी विधायक रामकुमार चौधरी ने पंचकुला जिला अदालत में मंगलवार की सुबह समर्पण कर दिया। चौधरी के समर्पण के समय उनका वकील अमरजीत सुखेजा उनके साथ था। समर्पण के तुरंत बाद सीआईए पुलिस ने अदालत परिसर से ही रामकुमार चौधरी को हिरासत में लेकर थाने ले गई, जिसके बाद दोपहर को रामकुमार चौधरी को अदालत में पेश किया गया, जहां से उसे छह दिन के पुलिस रिमांड पर भेज दिया गया है। जैसे ही रामकुमार के समर्पण की खबर मीडिया कर्मी को पता चली तो कोर्ट में मीडिया का भारी जमावड़ा लग गया। वहीं रामकुमार की पेशी के चलते पूरे कोर्ट परिसर को पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया गया था। रामकुमार की पेशी की कवरेज मीडिया न कर सके, इसके लिए पुलिस ने अपने ही हथकंडे अपनाते हुए किसी अन्य युवक को ही आरोपी बना मीडिया का ध्यान भटकाने की कोशिश की, लेकिन कुछ समय उपरांत ही मुख्य आरोपी को एसीपी वीरेंद्र सागवान ने कोर्ट में पेश किया। सीआईए स्टाफ के एसएचओ चतर सिंह ने रामकुमार के समर्पण की बात कहते हुए कोर्ट से छह दिन के रिमांड मिलने की बात कही। वहीं चतर सिंह ने ज्योति मर्डर केस में अन्य तीन आरोपियों के भी अभी फरार होने के चलते उन्हें जल्दी ही पकड़े जाने की बात कही है।
राम कुमार चौधरी ने आज अदालत सीजीएम साहब की कोर्ट में जो है ना समर्पण किया है और हमने वहाँ कोर्ट से इजाज़त लेकर शामिल तफ्तीश करके और जो है ना उसको जो है पेश अदालत किया। वहाँ से हमने 10 दिन का पुलिस हिरासत रिमांड मांगा था, हमारे को जो है ना छह दिन का पुलिस हिरासत रिमांड मिला है। राम कुमार के ऊपर दो लाख का इनाम रखा था, बाकी जो है और आरोपी उनके ऊपर पचास पचास हजार का हाँ सरेंडर किया है जिसने
तुम समर्पण किया। सर सरेंडर किया इन्होंने सरेंडर किया। क्या ये बाकी तीन आरोपी जो हैं उनका भी पता है अभी?
अभी जो है ना वो फरार हैं।
कोर्ट में रामकुमार की पैरवी कर रहे वकील अमरजीत सुखेजा ने अपने मुवक्किल रामकुमार चौधरी को झूठे केस के तहत फंसाए जाने की बात कहते हुए उसे बेगुनाह बताया।
जो इनोसेंट आदमी गायब नहीं रह सकते क्या? इनोसेंट आदमी देखिए, एक सच्चा केस होता है, एक झूठा केस होता है। केस पड़ जाता है तो जो आदमी मुलजिम करार दे देते हैं उसको रास्तों से निकाल।
गौरतलब है कि पंजाब के होशियारपुर की रहने वाली ज्योति का शव पंचकुला के सेक्टर 21 में 22 नवंबर को क्षत विक्षत हालत में मिला था। पुलिस की प्राथमिक जांच में दून हलके से कांग्रेस विधायक रामकुमार चौधरी का नाम ज्योति हत्या मामले में सामने आया था, लेकिन एक माह बीत जाने के बाद भी जब रामकुमार चौधरी ने पुलिस जांच में कोई सहयोग नहीं दिया तो जिला अदालत ने रामकुमार चौधरी व अन्य तीन आरोपियों के खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी कर दिए थे। उसके बाद भी चौधरी को पकड़ने में पंचकुला पुलिस नाकामयाब रही। आखिरकार दो दिन पहले ही पंचकुला पुलिस ने रामकुमार चौधरी का पता बताने वाले व्यक्ति को दो लाख रुपए व तीनों आरोपियों पर पचास पचास हजार रुपए का इनाम भी घोषित कर दिया था। लेकिन पुलिस अपने हर पैंतरे में नाकामयाब साबित रही और आखिर लुक्का छिप्पी के खेल के बाद रामकुमार चौधरी ने स्वयं ही जिला अदालत में समर्पण कर दिया।
डेढ़ महीने की लुकाछुपी के बाद आखिरकार नवनियुक्त हिमाचल के विधायक रामकुमार चौधरी ने अपना सरेंडर जिला अदालत में कर ही दिया, जहां से कोर्ट ने उन्हें छह दिन के पुलिस रिमांड पर भेज दिया गया है। लेकिन अभी भी तीनों अन्य साथी कुल पुलिस गिरफ्त से बाहर हैं। कैमरामैन कमल के साथ दिनेश वैद्य, रूबरू टुडे, पंचकुला।